Hi friends, welcome to my channel. आज हम ek side silai wala plazo बनाने जा रहे हैं। यह प्लाजो बहुत ही सिंपल है। जिन लोगों को प्लाजो बनाने में उलझन होती है वो लोग भी इस प्लाजो को आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये कपड़ा हमने डबल फोल्ड करके बिछा लिया है, देखिएगा। अब हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। तो हम एक बार इसको ऐसे उठाएंगे और इधर मिला देंगे। ये देखिएगा, कपड़े को हमने फोर फोल्ड कर लिया है। अब हम इस पर मार्किंग करेंगे। तो ये कपड़ा है हमारा टोटल इकतालीस इंच। तो इसमें हम सैंतीस इंच तक का प्लाजो बना सकते हैं। अगर आपको इससे ज़्यादा लंबाई का प्लाजो बनाना है तो आप नीचे मोरी को फोल्ड करने के लिए अलग से कपड़ा लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हम नीचे मोरी फोल्ड करने के लिए जितना भी कपड़ा हमें रखना है वो हम मार्क करेंगे। तो हम यहाँ दो इंच ले रहे हैं और इस मार्क को सीधा करेंगे। हम लंबाई लेंगे तो हम इस मार्क से ऊपर लंबाई का निशान लगाएंगे सैंतीस इंच पर। और ये ऊपर जो हमारा कपड़ा बचा है दो इंच, ये जब हम नेफा फोल्ड करेंगे, इलास्टिक डालेंगे तब ऊपर फोल्ड हो जाएगा। तो ये यहाँ से यहाँ तक हमारी एग्जैक्ट लंबाई हो जाएगी। देखिएगा सैंतीस इंच आ रहा है। इस मार्क को भी सीधा करेंगे। और हाँ, इसमें आपको एक बात ध्यान देनी होगी, ये जो बंद साइड है इसको हम अपनी तरफ रखेंगे और खुली साइड उस तरफ रहेगी। अब हम कमर का मार्क करेंगे। तो जो भी आपके हिप का साइज हो उसका चौथाई भाग निकालिएगा और उसमें ढाई इंच लूजिंग ऐड करने के बाद मार्क कर दीजिएगा। हमारे मेजरमेंट में हिप साइज है चालीस इंच, तो चालीस का चौथाई भाग आएगा दस इंच। तो ये दस पर मार्क कर दिया है और ढाई इंच हम इसको लूजिंग के लिए एक्स्ट्रा लेंगे। तो ये टोटल हमारा साढ़े बारह इंच हो जाएगा। और अब हम आसन लेंगे, तो आसन भी हम अपने हिप के साइज से ही निकालते हैं। तो हिप का चौथाई भाग लेंगे और उसमें ढाई इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो ये हमारा आसन हो जाएगा। तो हिप का चौथाई भाग आएगा दस इंच और ढाई इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो ये साढ़े बारह इंच हो जाएगा। ये आसन का मार्क हो गया है। और अब हम थाइस का मार्क करेंगे। तो यहाँ भी हिप का चौथाई भाग लेंगे और तीन इंच लूजिंग ऐड करेंगे। आपके हिप का जो भी साइज हो आप उसमें तीन इंच लूजिंग ऐड करके मार्क कर दीजिएगा। तो ये आएगा तेरह इंच, तो हम तेरह इंच पर एक मार्क करेंगे और इस मार्क को भी सीधा मिलाएंगे। और ये जो हमने आसन का मार्क किया था इसको भी ऊपर से सीधा मिलाएंगे। और यहाँ से दो ढाई इंच आगे लेंगे क्रॉच के लिए और यहाँ से क्रॉच की गुलाई देंगे।
तो ये थाइस का टोटल हो गया है साढ़े पंद्रह इंच। और अब हम मोरी का मार्क करेंगे। तो मोरी चाहें तो आप थाइस के हिसाब से साढ़े पंद्रह इंच भी रख सकते हैं या फिर चौदह या तेरह भी ले सकते हैं। तो हम यहाँ मोरी रखेंगे तेरह इंच और शेप पट्टी को इस तरीके से रखते हुए मोरी के मार्क से मिलाएंगे और यहाँ क्रॉच के मार्क से मिलाते हुए हम शेप दे देंगे। प्लाजो की मार्किंग हो गई है। इसको एक बार और समझ लीजिएगा। यहाँ हम हिप का चौथाई भाग लेते हैं और उसमें ढाई इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो ये कमर का मार्क हो जाएगा। और आसन के लिए भी हम हिप का चौथाई भाग लेंगे और उसमें ढाई इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो ये आसन का मार्क हो जाएगा। थाई के लिए हिप का चौथाई भाग लेंगे और तीन इंच लूजिंग ऐड करेंगे और ढाई इंच इसको आगे लेंगे क्रॉच के लिए और यहाँ से क्रॉच की गुलाई देंगे और इस मार्क से क्रॉच के और नीचे मोरी के मार्क तक मिलाएंगे और शेप दे देंगे। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। आप किसी भी साइज का प्लाजो बना रहे हैं, मेथड यही रहेगा, बस मेजरमेंट आप अपना लीजिए। देखिएगा प्लाजो की कटिंग हो गई है। ऊपर वाली साइड बंद है, इसको भी हम ओपन करेंगे। ऊपर साइड से हमने इसको ओपन कर लिया है। ये कपड़े की उल्टी साइड है तो इधर से ही हम आसन की सिलाई करेंगे। ये आधा इंच कपड़ा दबाते हुए नीचे तक सिलाई लगाएंगे और इस साइड के आसन को हम बाद में जोड़ेंगे, पहले हम इलास्टिक डालेंगे। आसन की सिलाई हमने लगा ली है, दूसरे आसन की सिलाई नेफे में इलास्टिक डालने के बाद लगाएंगे। तो चलिए मशीन पर चलकर इलास्टिक डालते हैं। तो इलास्टिक डालने का तरीका होता है, जितनी भी हमारी कमर होती है हम उसे चार या पाँच इंच इलास्टिक कम लेते हैं। तो हम यहाँ पाँच इंच इलास्टिक कम लेंगे और हमारी कमर है अड़तीस इंच, तो अड़तीस में से पाँच को माइनस करेंगे तैंतीस इंच आएगा। पर हम यहाँ पर साढ़े तैंतीस पर मार्क करेंगे क्योंकि आधा इंच हमारा सिलाई में जाएगा। तैंतीस इंच ये आ रहा है, आधा इंच इसको और बढ़ाएंगे। जब हम सिलाई लगाएंगे प्लाजो में तो सिलाई में दबेगा। तो ये साढ़े तैंतीस पर मार्क कर लिया है। इलास्टिक को हम अभी नहीं कट करेंगे, प्लाजो में डालने के बाद हम इसको कट करेंगे। तो चलिए डालना स्टार्ट करते हैं। ये आसन की सिलाई है एक तरफ की और दूसरी तरफ जो हमारा खुला होगा आसन की तरफ, वहाँ से हम इलास्टिक डालना स्टार्ट करेंगे। देखिएगा इलास्टिक को हम थोड़ा नीचे रखेंगे और कपड़े को इसके ऊपर फोल्ड करके थोड़ा कपड़ा अंदर फोल्ड करेंगे क्वार्टर इंच, और उसके बाद कपड़ा इलास्टिक के ऊपर फोल्ड करके यहाँ से पहले हम इलास्टिक को लॉक कर देंगे, जिससे इलास्टिक कपड़े के साथ अच्छे से फिक्स हो जाए। और उसके ऊपर हमें किनारे किनारे सिलाई चलाना है। हम इलास्टिक को सिलाई में नहीं दबाएंगे, सिलाई हम कपड़े पर चलाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ लॉक कर लेते हैं इलास्टिक को। ये हमने इलास्टिक को लॉक कर लिया है।
पूरे नेफे में हमने इलास्टिक डाल ली है और अब हम इलास्टिक को खींचेंगे। हमने जो इलास्टिक पर साढ़े तैंतीस इंच का मार्क लगाया था उसको बाहर लाएंगे। हमें इलास्टिक को जब तक खींचना है जब तक हमारा मार्क बाहर नहीं आ जाता है। मार्क हमारा आ गया है तो हम यहाँ से इलास्टिक को कट करेंगे। हम इसको धीरे धीरे अंदर खिसकाएंगे, देखिएगा। और अब हम यहाँ पर भी सिलाई को लॉक करेंगे। और अब हमें पूरे नेफे को ऐसे खींचना है जिससे हमारी इलास्टिक में कपड़ा बराबर जाए और इलास्टिक में फिनिशिंग दिखे। इसके लिए पाँच छः बार हम नेफे को इस तरीके से खींचेंगे। ये हमारी उल्टी साइड है, हम इसको सीधी साइड पलटेंगे ये, और इधर से हम इलास्टिक के बीचों बीच में एक सिलाई लगाएंगे। ये हमें कपड़े को ऐसे खींचते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। हमने इलास्टिक के बीच में सिलाई को लगा लिया है। देखिएगा इलास्टिक हमारी कितने अच्छे से पड़ी है। ये इलास्टिक लगाने का सबसे सरल और सबसे अच्छा तरीका है। और अब हम ये जो हमारी खुली साइड है, ये आसन वाली साइड है, एक आसन को हमने पहले ज्वाइन कर लिया था, अब हम इस आसन को भी ज्वाइन करेंगे। ये देखिएगा, तो हम यहाँ आधा इंच का मार्जिन देते हुए सिलाई लगाएंगे। आसन की सिलाई हमने लगा ली है। अब हम मोरी फोल्ड करेंगे। तो ये हमारी सीधी साइड है और हम मोरी इधर ही फोल्ड करेंगे क्योंकि हम इसमें gota patti का डिज़ाइन बनाने वाले हैं। ये देखिएगा, तो हम मोरी को सीधी साइड मोड़ेंगे। तो ये हमारा वही मार्क है जो नीचे हमने मोरी फोल्ड करने के लिए लगाया था। इस मार्क को किनारे से लाएंगे और ऊपर हल्का सा कपड़ा अंदर मोड़ते हुए, और अब हम ये gota patti वाली लेस को इसके अंदर दबाएंगे थोड़ा सा और इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। हमने बॉटम को फोल्ड कर लिया है और के ऊपर इसके लेस लगा दी है। और अब हम तीन लाइन ये gota patti के बनाएंगे। सेम ऐसे ही हमें दूसरी मोरी को भी तैयार करना है। देखिएगा बॉटम को हमने gota patti लगाकर तैयार कर लिया है दोनों मोरी को। अगर आपको सिंपल रखना है तो आप इसको सिंपल पलट कर सिलाई लगा दीजिए। अब हम आसन से नीचे तक पैर की सिलाई लगाएंगे। तो ये आसन है, आसन की दोनों सिलाई को मिलाएंगे और जो आसन का मार्जिन है एक साइड का हम इस तरफ मार्जिन करेंगे, एक का इस तरफ। दोनों मार्जिन को हमें एक साइड नहीं करना है। ये देखिएगा इधर का मार्जिन हमारा इस तरफ है और ऊपर का इस तरफ। और अब हम यहाँ से ये पैर की सिलाई लगाएंगे नीचे मोरी तक।
देखिएगा एक पैर की सिलाई हमने लगा ली है और ऐसे ही हम इस पैर की सिलाई लगाएंगे। देखिए दोनों पैर की सिलाई हमने लगा ली है। नीचे हमने ये gota patti का डिज़ाइन बनाया है। प्लाजो हमारा बनकर तैयार है। ये प्लाजो बहुत ही इजी तरीके से बना है। जिन लोगों को पैंट प्लाजो या पजामा प्लाजो बनाने में दिक्कत होती है तो उनके लिए ये बेटर ऑप्शन है और पहनने में भी कंफर्टेबल रहता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you.